सरसौल कस्बे से तीन किलोमीटर दूर जंगल में शंकर जी का एक ऐसा मंदिर जिसे नंदेश्वर के नाम से जानते हैं और लोग bhole baba के भी नाम से जानते हैं। यहाँ पर जो शिवलिंग है वो भूमि से निकली हुई मानी जाती है और बहुत ही प्राचीन है। तो आज हम लोग चलते हैं इस मंदिर में और आपको शंकर जी के दर्शन कराते हैं, bhole baba के दर्शन कराते हैं और यहाँ से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें आपको बताते हैं। आज रविवार का दिन है जब हम लोग यहाँ पर आए और जैसे ही अंदर पहुँचे तो सफाई चल रही थी मंदिर में, तो हमने भी इनका सहयोग किया और साथ में सफाई करवाई मंदिर के अंदर। ये मुख्य मूर्ति है जो आप सामने देख रहे हैं। ये जो शिवलिंग है ये ज़मीन से निकला हुआ है और इसको यहाँ पर स्थापित किया गया है। इस शिवलिंग में आप शंकर जी को और पार्वती माँ को भी साथ में देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस स्थान की। तो कानपुर नगर में रामा देवी से 20 किलोमीटर दूर इलाहाबाद रोड पर सरसौल कस्बा पड़ता है और इस सरसौल कस्बे से हाथे गांव की तरफ जब हम लोग चलते हैं तीन किलोमीटर, तब यहाँ पर ये मंदिर है। अब इस मंदिर का निर्माण हो गया है, नहीं तो पहले एक समय था जब यहाँ पर चारों तरफ जंगल था और कच्ची रास्ताएं बनी हुई थी जहाँ पर लोग कच्ची रास्तों से होते हुए यहाँ पर दर्शन के लिए आते थे। और अब यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि नंदेश्वर धाम। पहले लोग जानते ही नहीं थे कि ये कौन सा मंदिर है, तो लोग इसे bhole baba के नाम से जानते थे। सरसौल कस्बे का bhole baba का ये मंदिर आस्था का केंद्र बहुत पुरा प्राचीन समय से रहा है। प्रत्येक सोमवार और सावन के महीने में यहाँ बहुत भीड़ लगती है और मेले का भी आयोजन होता है। शिवरात्रि में भी बहुत भीड़ होती है यहाँ पर और मेले का भी आयोजन किया जाता है। और यहाँ का मेला कई दिन चलता है क्योंकि इस मंदिर जहाँ पर ये मंदिर बना हुआ है ये मैदान के बीच में बना हुआ है और चारों तरफ से यहाँ पर ऊसर पड़ा हुआ है। काफ़ी बड़ा मैदान है जहाँ पर बहुत बड़ा मेला लगता है। bhole baba के इस मंदिर पर लोगों की बहुत बड़ी आस्था है क्योंकि यहाँ पर जो लोग मन्नतें मांगते हैं वो उनकी पूरी हो जाती हैं, इसलिए ये आस्था का केंद्र बना हुआ है। और दूसरी बात ये है कि बहुत से लोग यहाँ पर जैसे मन्नतें मांगते हैं कि अगर मेरा ये कार्य पूर्ण हो जाएगा तो मैं कुछ ना कुछ ऐसा चढ़ाऊँगा। यहाँ पर तो कई भक्तों ने जब उनके कार्य सिद्ध हो गए तो उसके बाद उन्होंने अपनी जीभ काट कर भी यहाँ पर चढ़ाई है। इस तरह के आपको यहाँ पर नाम सुनने को मिल जाएंगे। यहीं कस्बे के सरसौल के भी कुछ लोग हैं जिन्होंने अपनी जीभ काट के यहाँ पर चढ़ाई है। वैसे तो ये मंदिर सप्ताह में पूरे दिन खुला रहता है, लेकिन अगर आप यदि सोमवार को यहाँ पर आते हैं तो काफ़ी आपको यहाँ पर चहल पहल देखने को मिलेगी। और मंदिर के बाहर काफ़ी सारी दुकानें भी लगी होंगी जहाँ पर आप प्रसाद वगैरह भी ले सकते हैं और मंदिर में चढ़ा सकते हैं। ये ऊपर का गुंबद है जो भी पूरा बना नहीं हुआ है और कार्य चल रहा है इस मंदिर पर, जल्द ही पूर्ण हो जाएगा। जंगल के बीच में ये मंदिर इतना प्राचीन है कि यहाँ पर ये मूर्ति कब स्थापित की गई इसके बारे में सही जानकारी यहाँ पर कोई भी नहीं दे पाया है। लेकिन ये जानकारी हुई कि ये मंदिर बहुत ही पुराना है और ये जो यहाँ पर शिवलिंग का रखी गई है वो रखी नहीं गई है, ज़मीन से निकली हुई है और उसको उसी स्थान पर स्थापित कर दिया गया है।
शिवलिंग का ज़मीन से निकले होने के कारण इसमें लोगों की आस्था और बढ़ गई और विश्वास भी लोगों का बढ़ गया। अब तो इस मंदिर में आने के लिए पक्की रोड भी बन गई है और मंदिर के चारों तरफ भी रोड बनी हुई है। यहाँ पर पास में ही एक पीपल का पेड़ भी है। यहाँ पर भी कुछ मूर्तियाँ रखी हुई हैं मंदिर के बाहर। तो मंदिर के अंदर पूजा जो लोग करते हैं वो आके यहाँ पर बाहर भी करते हैं। और जो सारा मैदान आप देख रहे हैं सामने, यहाँ पूरे पे मेले का आयोजन होता है और ग्राउंड भी बना हुआ है, तो बच्चे यहाँ पर मैच भी खेलते हैं और टूर्नामेंट भी यहाँ पर हो जाते हैं। उम्मीद करते हैं भोले बाबा से जुड़ी हुई ये जो जानकारी हमने आपको दी है ये आपको पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। जो हमारे आसपास क्षेत्र के मंदिर हैं उनके बारे में जानकारी देते रहते हैं हम इस तरह। तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।